Exercise 14.3 14.3 में दिया गया है लाइन ग्राफ। लाइन ग्राफ जैसे कि यहाँ आपको दिख रहा है ग्राफ में लाइन का प्रयोग किया गया है डॉट को मिलाकर तो यही होता है लाइन ग्राफ। तो सबसे पहले इस एग्जाम्पल को समझिए। Increase in sales, sale of mobile over the years. इन वर्षों में मोबाइल की सेल्स दी गई है, ठीक है। सन 2005 में 18 लाख में दिया गया है, यहाँ लिखा है इन लैक्स, इसका मतलब ये लाख है, 18 लाख, 19 लाख, ठीक है। तो 2005 में 18 लाख मोबाइल फ़ोन्स बिके, 2006 में 19 लाख, 2007 में 20 लाख और इस तरीके से ही 2014 तक दिया गया है, ठीक है। अब आते हैं हम ग्राफ पर। हमने एक ग्राफ बनाया और ग्राफ्स किस तरीके से आ, आप स्केल का यूज़ करेंगे और स्केल में आपको वन सेंटीमीटर लेना है। जब आप ये ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो आपको ये जो आपको स्क्वायर बॉक्सेस दिखाई दे रहे हैं, बुक में छोटे हैं लेकिन कॉपी में आपको कैसे लेना है, वन सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट करना है ज़ीरो से और ये वन तक लाना है। तो सब नंबर्स के बीच में एक एक सेंटीमीटर का गैप है। तो जब आप ये ग्राफ ड्रॉ करोगे तो आपको हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली हर तरीके से वन सेंटीमीटर का गैप ही रखना है। तो वन सेंटीमीटर का गैप रखते हुए इस तरह का आपका ग्राफ ड्रॉ हो गया, ठीक है। अब आपने यहाँ से फर्स्ट लाइन जो है ये 2005 की हो गई, सेकंड लाइन 2006, थर्ड लाइन 2007 और इसी तरीके से हर लाइंस में नेम जो ईयर है वो लिख दिया। अब ये जो हमने क्या लिखे ईयर, तो हमने यहाँ नाम नेम लिखे ईयर। उसके बाद क्या है हमारे पास सेल्स, सेल है इन लैक्स में, ठीक है, यानी मोबाइल फ़ोन्स की संख्या है लाख में। तो देखिए यहाँ पे जो नंबर्स दिए गए हैं आप देखेंगे कि यहाँ पे ज़्यादातर नंबर इवन नंबर्स हैं। तो हमने ग्राफ में 16 से स्टार्ट किया और दो दो का गैप लिया। फर्स्ट लाइन बिल्कुल हॉरिजॉन्टली ये और वर्टिकली यहाँ पे जहाँ पर स्टार्ट है ये है 16, उसके बाद 18 लाइन ये 20, 22, 24, 26 इस तरीके से। अब देखिए जब आपने ग्राफ ड्रॉ कर लिया उसके बाद आपको क्या करना है, आप देखेंगे 2005 में 18 लाख यूनिट बिकी थी, तो 2005 पर डॉट आप 18 पे लगाएंगे। 2005 ये रहा और डॉट आपने लगा दी 18 पर, ठीक है। उसके बाद है 2006 में 19, तो 2006 वाली जो लाइन है इस लाइन पे आप डॉट कहाँ लगाएंगे, 19 के आगे। तो देखिए यहाँ 18 है और यहाँ 20 है, ये सामने सामने देखिए यहाँ 20 है और यहाँ पर 18 है, तो 18 और 20 के बिल्कुल बीच में होगा 19। यहाँ पे आपने एक डॉट लगा दी, ये हुआ 19।
उसके बाद 2007 में डॉट लगाई आपने 20 पर, ये है 20, ठीक है, 20 के देखिए बिल्कुल सामने ये 20 और ये हमने 2007 का डॉट लगाया, ठीक है। उसके बाद आप आएंगे 2008 पर, 2008 पर आप देखेंगे 22 पर ले जाना है हमें, तो 22 के सामने ये रहा, यहाँ पे डॉट लगेगी। तो इस तरीके से जब सारी डॉट कंप्लीट हो गई तो उन डॉट को हमने स्केल की हेल्प से मिला दिया और ये हमारा लाइन ग्राफ कंप्लीट। इसी तरीके से यहाँ दो क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए एज है zero months two point five K G, zero months है टू पॉइंट फाइव, इन्होंने यहाँ करके दिया है टू और थ्री के बीच में। टू, टू पॉइंट फाइव क्या होता है, ढाई, ढाई यानी दो से ज़्यादा तीन से कम, दो और तीन के बिल्कुल बीच में, तो दो और तीन के बिल्कुल बीच में आएगा टू पॉइंट फाइव। ये यहाँ पे इन्होंने पहले से ही करके दिया हुआ है फर्स्ट पॉइंट। उसके बाद है टू मंथ्स जो है वो फोर पर ले जाना है, टू मंथ्स फोर के सामने, देखिए ये रहा फोर, फोर के सामने यहाँ। उसके बाद फोर को कहाँ ले जाना है, फाइव पर, फोर को ले जाना है ये फाइव पर, सिक्स को ले जाना है सिक्स पर, सिक्स को सिक्स पर, एट को ले जाना है सिक्स पॉइंट फाइव यानी सिक्स और सेवन के बिल्कुल बीच में, टेन को ले जाना है सेवन पॉइंट फाइव यानी एट और सेवन के बीच में, और ट्वेल्व को ले जाना है एट पर, ये है एट, ठीक है। अब क्या करना है आपको, स्केल से इन सभी डॉट को मिला देना है। ये हो गया आपका लाइन ग्राफ कंप्लीट। फर्स्ट में देखिए यहाँ एक डाटा दिया है जिसमें बताया गया है कि, अ, कितने केबल कनेक्शंस बढ़े। 2007 में 150, अ, केबल कनेक्शन बढ़े, 2008 में 160 बढ़े। तो अब देखिए ईयर और केबल कनेक्शन को किस तरह से देखना है। 2007 में केबल कनेक्शन 150 बढ़े, 150 है 40 और 60 के बिल्कुल बीच में, तो 150 पे यहाँ डॉट ऑलरेडी लगी हुई है। उसके बाद 2008 में 160 और बढ़ गए, 2008 में 160, ये रहा 160, 160 के सामने देखिए ये रहा, ठीक है। 2009 में 180, ये आ गया 180, 2010 में 200, 2011 में 240। अब इन डॉट्स को क्या करना है, मिला देना है। ये लाइन ग्राफ कंप्लीट।